तो एमसीयू और डीसीयू में हमारे बहुत से फेवरेट SUPERHEROES हैं, लेकिन इन सब SUPERHEROES के अपने अपने खुद के कस्टम हैं एंड अपने अपने खुद के कलर्स हैं। एंड आज के इस वीडियो में हम इन्हीं सब SUPERHEROES को कंपेयर करेंगे, वो भी team blue, team red, team black और Team Green के बेसिस पे। तो बहुत से SUPERHEROES भले ही पावरफुल हो, लेकिन उन्हें एक और बात खास बनाती है और वो है उनका कलर थीम यानी उनका कस्टम। एंड आज के इस वीडियो में हम मार्वल सिनेमैटिक यूनिवर्स और डीसी एक्सटेंशन यूनिवर्स के उन SUPERHEROES को कंपेयर करेंगे जिनके कस्टम या जिनके कलर थीम सेम है। मतलब जिनके कलर थीम सेम होंगे वो एक टीम में होंगे एंड उनका कंपैरिजन होगा दूसरे कलर थीम वाली टीम से। तो सबसे पहले Team Red में है हमारे पास Iron Man, Shazam, Wonder Woman, Scarlet Witch और Flash. यहाँ पे मैं स्पाइडरमैन को भी ऐड कर सकता था, लेकिन यहाँ पे मैंने सिर्फ टॉप फाइव पावरफुल कैरेक्टर्स को ही ऐड किया। एंड Team Green में है हमारे पास Hulk, Groot, Aquaman, Loki और Gamora. तो वहीं पे Team Black पे है हमारे पास Batman, black panther, Hawkeye, black widow और ब्लैक Superman. तो वहीं पे हमारे पास Team Blue पे है Captain Marvel, Captain America, Thor, Doctor Strange और Quicksilver. अब देखो यहाँ पे हम जिन भी कैरेक्टर्स को कंपेयर करेंगे वो उनकी मूवीज की सबसे पावरफुल फॉर्म्स के साथ कंपेयर करेंगे, यानी black Superman, Infinity War Thor and Wanda in WandaVision etcetera. क्योंकि आपने ये बात नोटिस कर ली होगी कि मैंने Superman को Team Blue की जगह ऐड किया है Team Black पे, जिस वजह से हम यहाँ पे बात करने वाले हैं ब्लैक Superman की, यानी इन सब SUPERHEROES की मोस्ट पावरफुल वर्जन की। इसके अलावा इन टीमों में और भी बहुत से पावरफुल SUPERHEROES हो सकते हैं, लेकिन मैंने उन्हीं SUPERHEROES को ऐड किया है जो सबसे पावरफुल है। एंड याद रखना कि ये पूरा कंपैरिजन मूवीज के ऊपर बेस्ड होने वाला है। और फटाफट से कैप्टन की शील्ड को थ्रो करके चैनल को सब्सक्राइब कर लो ताकि आप SUPERHERO STUDIOS का एक सुपर मेंबर बन पाओ।
Audio Jungle.
तो सबसे पहले हम इन सब टीमों के एक एक कैरेक्टर्स को कंपेयर करेंगे एंड लास्ट में हम देखेंगे कि कौन से पांच कैरेक्टर निकल के आए हैं एंड फिर उनको कंपेयर करेंगे एंड then हमें पता चलेगा कि कौन सी टीम एग्जैक्टली विनर है। तो वीडियो शुरू होने से पहले अपना पर्सनल ओपिनियन हमें कमेंट में बता दो कि आपकी अकॉर्डिंग वो टीम कौन से होने वाली है। और शुरुआत करते हैं अपने पहले कंपेरिजन से, Iron Man versus Captain America versus Batman versus Hulk. तो यहाँ पे हम इन सब कैरेक्टर्स को कंपेयर करने वाले हैं फर्स्ट टाइम या आपको अचानक वाली फाइट में, क्योंकि यहाँ पे हम किसी भी कैरेक्टर को प्रिपरेशन टाइम नहीं देने वाले। यहाँ पे हम इस बेसिस में फाइट करने वाले हैं कि मानो ये पहली बार या अचानक एक दूसरे के खिलाफ आ गए तो इन चारों के बीच एक बैटल शुरू होगा, जो बैटल बहुत अमेजिंग होगा, लेकिन उसमें सबसे पहले नॉकआउट होगा बैटमैन। अब देखो बैटमैन के सामने हल्क, जो कि हम यहाँ पे Thor रैग्नारोक वाले हल्क को ऐड करेंगे, Iron Man with Mark 85 और Captain America with Mjolnir. And Batman का हमने कोई भी पावरफुल वर्जन वाली फॉर्म अभी तक मूवीज में नहीं देखी है, इसलिए हमें मूवीज का सिंपल बैटमैन यहाँ पे ऐड करना पड़ेगा। लेकिन अगर हम यहाँ पे इसको भी ऐड करते हैं तभी ये Iron Man Hulk और Captain America को नहीं हरा सकता, जिस वजह से यहाँ पे सबसे पहले नॉकआउट होगा बैटमैन। तो अब हमारे पास तीन कैरेक्टर्स बचते हैं एंड यहाँ पे या फिर तो Captain America नॉकआउट होगा या फिर तो हल्क। एंड जहाँ तक मुझे लगता है तो पहले नॉकआउट होगा हल्क। अब देखो पहली बात कि एमसीयू वाले हल्क को कमजोर कर रहे हैं एंड हल्क को उस तरह डेवलप नहीं कर पाए हैं जिस तरह उन्होंने Iron Man and Captain America को किया, क्योंकि हल्क की अभी तक हमें कोई भी पावरफुल वर्जन मूवीज में नहीं देखने को मिला। हो सकता है हमें आने वाली मूवीज में वर्ल्ड ब्रेकर हल्क देखने को मिले, लेकिन तब तक हल्क इस बैटल में पहले नॉकआउट होगा। अब देखो Captain America के पास Thor की पावर्स है, यानी वो लाइटनिंग पावर से हल्क को लगभग लगभग डैमेज कर सकता है। एंड अगर हम Iron Man की बात करते हैं तो Iron Man की टेक्नोलॉजी हल्क के ऊपर भारी पड़ने वाली है, क्योंकि मार्क 85 हर वो शेप फॉर्म कर सकता है जो Iron Man जस्ट इमेजिन करे। एंड हल्क को वो बहुत आराम से हरा देगा, क्योंकि हल्क बस्टर से ही Iron Man ने हल्क को रोक लिया था। और इस बार तो है Iron Man के पास उसका सबसे पावरफुल आर्मर मार्क 85, यानी then हमारे पास बचेंगे वर्दी कैप एंड Iron Man. तो देखो इन दोनों कैरेक्टर की फाइट भी एक बहुत अमेजिंग फाइट होगी, लेकिन I think I think कि Iron Man कैप्टन को हरा देगा। अब देखो Thor की पावर्स का मतलब ये नहीं है कि कैप्टन के पास Thor की फिजिकल पावर्स आ गई हैं। फिजिकल पावर से मेरा मतलब है durability, healing factor and strength वगैरह। उसके पास सिर्फ Thor की लाइटनिंग पावर्स है, क्योंकि उसने म्योलनिर को लिफ्ट किया। लेकिन अगर हम Iron Man की बात करते हैं तो वो लाइटनिंग को एब्जॉर्ब कर सकता है अपने मार्क 85 आर्मर में। एंड जहां तक बात आएगी स्ट्रेंथ की तो उसमें Iron Man कैप से आगे रहेगा, क्योंकि कैप ने एक हेलीकॉप्टर को अपने आर्म से रोक लिया था, जिसके according Captain America 10 to 20 ton तक के वेट को शायद लिफ्ट कर सके। लेकिन Iron Man ने अपनी आर्मर की मदद से बहुत ही ईजिली थैनोस के सिर पर ये बिल्डिंग मार दी थी, जिसके अकॉर्डिंग शायद Iron Man 90 to 100 ton तक के वेट को ईजिली लिफ्ट कर सकता है। And durability and healing factor में भी Iron Man आगे रहेगा। उसके सूट के पास सेल्फ रिपेयर है जो कि उसे बहुत जल्दी हील कर देगी। इसके ऊपर उसकी स्पीड भी कैप से ज्यादा होगी। और अगर हम टेक्नोलॉजी वाइज भी देखते हैं तब भी Iron Man कैप के ऊपर भारी है, क्योंकि मैंने आपको बताया कि कैप की लाइटनिंग का तो कोई भी असर नहीं होने वाला, क्योंकि Iron Man उसे एब्जॉर्ब कर सकता है अपने सूट में एंड then उसका सूट और ज्यादा पावरफुल हो जाएगा एंड फिर उसके सामने सिर्फ सिंपल कैप रहेगा और वो उसे हरा देगा, जिस वजह से इस बैटल का विनर होने वाला है ब्लीडिंग एज आर्मर या मार्क 85 Iron Man. और वैसे भी ब्लीडिंग एज आर्मर, वर्दी कैप और इन्फिनिटी वॉर Thor पे नेक्स्ट वीडियो आने ही वाला है। तो यह अगर रिकैप करें तो सबसे पहले बैटमैन नॉकआउट हुआ, then Hulk, क्योंकि एमसीयू वाले उसे कमजोर कर रहे हैं और उस तरह डेवलप नहीं कर पाए हैं जिस तरह वो अपने बाकी कैरेक्टर्स को करते हैं। एंड then होगा knockout Captain America because of Iron Man के मार्क 85 की लाइटनिंग एब्जॉर्प्शन एंड टेक्नोलॉजी की वजह से। एंड then last में हमारे पास जो कैरेक्टर बचेगा वो होगा bleeding edge armour Iron Man. यानी कि पहला राउंड जाएगा Team Red को, या आपको Team Red का एक मेंबर जीत चुका है जो कि है Iron Man. Shazam versus Groot versus Black Panther versus Captain Marvel. तो देखो ये चारों कैरेक्टर्स भी अपने फुल मूड में आएंगे, लेकिन अगर हम इन चारों कैरेक्टर्स की फाइट को डिस्कस करते हैं तो सबसे पहले नॉकआउट होंगे ब्लैक पैंथर एंड ग्रूट। अब देखो भले ग्रूट अपनी एडल्ट फॉर्म में हो एंड ब्लैक पैंथर के पास भी उसके कमाल का आर्मर हो, लेकिन अगर हम ये डिस्कस करते हैं कि क्या वो Shazam और Captain Marvel को हरा पाएंगे, तो ये बहुत ज़्यादा टफ है, क्योंकि Captain Marvel अकेले उन दोनों पे भारी है। और दूसरी ओर भले ही Shazam अपनी पावर्स को ढंग से यूज ना करता हो, लेकिन तब भी उसके पास सिक्स गॉड्स की पावर है एंड इन पावर की मदद से वो Groot एंड black panther को कंफ्यूज कर सकता है एंड Captain Marvel तो उन्हें ईजिली हरा देगी। यानी लास्ट में हमारे पास सिर्फ दो करैक्टर्स बचेंगे और वो है Shazam और Captain Marvel. तो हम इन दोनों करैक्टर्स को स्टेप बाय स्टेप कंपेयर करते हैं। तो अगर हम बात करें स्ट्रेंथ की, तो स्ट्रेंथ में Shazam ने एक बस को लिफ्ट कर दिया था, लेकिन Captain Marvel की स्ट्रेंथ इससे बहुत ज़्यादा है, क्योंकि Captain Marvel ने इन सब स्पेसशिप को सिर्फ अपनी स्ट्रेंथ से इतना फोर्स बैक किया। इसके ऊपर इसने Iron Man वाली स्पेसशिप को भी अवेंजर्स एंड गेम में लिफ्ट किया एंड थैनोस एंड रोनन की स्पेसशिप को भी डिस्ट्रॉय किया सिर्फ उनके बीच से मूव करके। एंड ये सब बातें प्रूव करती है कि Captain Marvel की स्ट्रेंथ बहुत ही ज़्यादा है as compare to Shazam in movies. And अगर हम ड्यूरेबिलिटी की बात करते हैं तो दोनों ही कैरेक्टर्स बहुत ज़्यादा ड्यूरेबल है। Shazam इजीली बुलेट्स को सर्वाइव कर सकता है, तो वहीं पे Captain Marvel Thanos के हेडबट से हिलती भी नहीं है एंड एक पावर स्टोन के पंच खाने के बाद भी उसे ज़्यादा कुछ नहीं हुआ था। लेकिन जहां तक बात आती है स्पीड की, तो उसमें Shazam Captain Marvel को पीछे छोड़ देता है, क्योंकि Shazam हाइपरसोनिक स्पीड से ट्रैवल कर सकता है डीसीयू में एंड Captain Marvel की जो मैक्स स्पीड है वो स्पीड ऑफ साउंड से थोड़ी ज़्यादा है। अब ये मत बोलना कि Captain Marvel की मैक्स स्पीड है स्पीड ऑफ लाइट, क्योंकि यहाँ पे हम कॉमिक्स की बात नहीं कर रहे एंड मूवीज में Captain Marvel speed of sound से थोड़ी तेज है। एंड जिन लोगों को ऐसा लग रहा है कि Captain Marvel एक प्लैनेट से दूसरे प्लैनेट तक जाती रहती है अपनी स्पीड ऑफ लाइट की मदद से, तो मैं आपको बता दूं कि Captain Marvel एक्चुअली में एमसीयू में एक प्लैनेट से दूसरे प्लैनेट तक जाने के लिए वर्म होल्स का यूज करती है, जो वर्म होल्स हमने देखे थे Guardians of the Galaxy and Avengers Endgame के इवेंट्स के टाइम। एंड अगर हम बात करते हैं स्किल्स एंड एक्सपीरियंस की, तो उसमें भी Captain Marvel Shazam को पीछे छोड़ देती है, क्योंकि Captain Marvel के पास फाइट करने का बहुत अच्छा एक्सपीरियंस है, लेकिन Shazam अभी एक बच्चा है जिसे अपनी पावर्स को भी ढंग से यूज करना नहीं आता, तो वो Captain Marvel से इसमें आगे कैसे जा सकता है। एंड पावर्स में भी Captain Marvel ज़्यादा आगे रहेगी, क्योंकि Shazam की मेन पावर है लाइटनिंग मैनिपुलेशन, जो कि ज़्यूस की देन है। लेकिन अगर Shazam अपनी लाइटनिंग मैनिपुलेशन का यूज करेगा Captain Marvel पे, तो वो उस पावर को एब्जॉर्ब कर लेगी अपनी एनर्जी एब्जॉर्प्शन एबिलिटी से। एंड अगर Captain Marvel उस पावर को एब्जॉर्ब कर सकती है तो Shazam के मेनली अटैक्स का उसके ऊपर असर ही नहीं होगा, क्योंकि उसकी स्ट्रेंथ तो पहले ही Captain Marvel से कम है। यानी अगर वो अपने पंचेस का यूज करेगा तो Captain Marvel पे कोई इफेक्ट नहीं होगा या ज्यादा इफेक्ट नहीं होगा। इसके ऊपर हो सकता है स्पीड से वो Captain Marvel को कंफ्यूज करे, लेकिन Captain Marvel इतनी एक्सपीरियंस तो है कि वो Shazam को इजीली हरा सकती है। इसीलिए strength, skills, experience and powers, ये सब पॉइंट Captain Marvel को Shazam से बहुत ज़्यादा पावरफुल एंड विक्टोरियस बनाती है, जिस वजह से हमें अपनी दूसरी फाइट की विनर मिल चुकी है और वो है Captain Marvel.
Scarlet Witch versus Loki versus Hawkeye versus Doctor Strange. तो इस बैटल में सबसे पहले नॉकआउट होगा हॉकाई एंड then हमारे पास तीन कैरेक्टर्स बचेंगे, Loki, Scarlet Witch and Doctor Strange. और अगर हम इन तीनों कैरेक्टर्स को कंपेयर करते हैं तो सबसे पहले इन तीनों कैरेक्टर्स में कोई भी नॉकआउट हो सकता है, लेकिन जो दो कैरेक्टर्स सबसे पहले नॉकआउट होंगे वो होंगे स्कारलेट विच या फिर तो लोकी। क्योंकि देखो अवेंजर्स इन्फिनिटी वॉर में Doctor Strange लोकी को पहले ही ट्रैप कर चुका है एंड लोकी को कुछ पता भी नहीं चला। यानी इस पॉइंट से ही हम ये कंसीडर कर सकते हैं कि Doctor Strange लोकी से बहुत ज़्यादा पावरफुल है एंड वो लोकी को इजीली ट्रैप कर सकता है किसी और डायमेंशन में या अपने मैजिक से, जिस वजह से Doctor Strange और लोकी में तो Doctor Strange लोकी को हरा देगा। लेकिन अगर हम बात करें Doctor Strange versus Scarlet Witch में, तो उसमें भी मैं आपको बता चुका हूँ कि भले ही ज़्यादा पावरफुल है स्कारलेट विच, लेकिन बैटल का विनर होगा Doctor Strange, क्योंकि Doctor Strange को पता है कि किस तरह से किस पावर को यूज करना है। Doctor Strange के पास हर एक सिचुएशन के लिए एक स्पेल होता है एंड मेनली Doctor Strange को ये बात पता है कि किस टाइम पे किस पावर का किस तरह एकदम सही यूज करना है। लेकिन स्कारलेट विच को यही बात नहीं पता, उसकी पावर इमोशंस के साथ बढ़ती है एंड अगर वो बहुत ज़्यादा इमोशनल होती है तो उसकी पावर बहुत ही ज़्यादा बढ़ जाती है, लेकिन तब भी उसको उसकी पावर पे कंट्रोल नहीं रहता। हालांकि वो डार्क होल्ड को स्टडी कर रही है and Doctor Strange 2 movie में उसकी पावर और ज़्यादा बढ़ने वाली है, लेकिन तब भी अगर हम वांडा विजन वाली वांडा को भी यहाँ पे ऐड करते हैं तो वो अपनी पावर्स का अनयूज करने की वजह से Doctor Strange से हार जाएगी, क्योंकि वो पावरफुल तो बहुत है लेकिन उसकी मेनली प्रॉब्लम यही है कि उसे उसकी पावर्स को यूज करना नहीं आता। एंड Doctor Strange इसी बात का फायदा उठाएंगे क्योंकि Doctor Strange को पता होगा कि कौन सी पावर को किस टाइम यूज करना है एंड स्कारलेट विच को यही बात ढंग से नहीं पता, इसलिए Doctor Strange उसे ट्रैप कर सकते हैं किसी और डायमेंशन में। एंड जिस तरह उन्होंने थैनोस की बैंड बजाई विद 4 इन्फिनिटी स्टोन, उस तरह वो वांडा को भी रोक सकते हैं। तो यस, भले ही वांडा बहुत ज़्यादा पावरफुल हो, थैनोस को उसने एंड गेम में ये हाल किया हो, अवेंजर्स इन्फिनिटी वॉर में इस मशीन को लिफ्ट किया हो, इसी मूवी में एक हाथ से विजन के माइंड स्टोन को तोड़ा हो एंड 5 इन्फिनिटी स्टोन्स के रेडिएशन को डिफेंड किया हो, लेकिन तब भी वो एक एक्सपीरियंस Doctor Strange या एक एक्सपीरियंस मैजिशियन के आगे नहीं टिक सकती, क्योंकि उन्हें पता है कि पावर्स को किस तरह यूज़ करना है और स्कारलेट विच को नहीं। एंड इस वजह से भले स्कारलेट विच और लोकी में कोई भी विनर निकल के आए, लेकिन उसका सामना तो होगा Doctor Strange से एंड Doctor Strange उसको हरा ही देगा, फिर भले ही वो लोकी हो या स्कारलेट विच हो। जिस वजह से हमें अपनी तीसरी फाइट का विनर मिल चुका है और वो है Doctor Strange. Flash versus Gamora versus Black Widow versus Quicksilver. तो जो इस बैटल में सबसे पहले नॉकआउट होगी वो होगी ब्लैक विडो, क्योंकि ब्लैक विडो का पावर लेवल बाकियों से बहुत ही ज़्यादा कम है। एंड then हमारे पास नॉकआउट होगी गमोरा। आप देखो गमोरा सच में बहुत ज़्यादा पावरफुल है, उसे यूनिवर्स की सबसे पावरफुल औरत माना जाता है। बट the fact is कि क्या वो फ्लैश और क्विकसिल्वर की स्पीड को डिटेक्ट कर पाएगी? और ऐसा बिल्कुल नहीं है, क्योंकि भले ही अगर वो अपनी स्पीड का यूज़ ना करते हैं तो गमोरा उन्हें अपनी स्वॉर्ड से बहुत ईजिली हरा देगी।
क्योंकि वो दोनों ही करेक्टर ग्लास कैनन है। लेकिन अगर हम बात करते हैं सिर्फ स्पीडस्टर होने की तो Gamora उनको देख ही नहीं पाएगी and Quicksilver and Flash अपनी वो चाल चल जाएंगे जो Gamora देख ही नहीं सकती क्योंकि वो इतने ज़्यादा तेज हैं, जिस वजह से अब नॉकआउट होगी Gamora एंड हमारे पास दो करेक्टर्स बचेंगे, Flash और Quicksilver। और अगर हम इन दोनों की फाइट्स को कंपेयर करते हैं तो यहाँ पे विनर निकल के आएगा Flash, क्योंकि देखो यहाँ पे हम बात करें एमसीयू Quicksilver की, जिसकी मैक्स स्पीड है 4 मैक। अब यहाँ पे बस ये डिपेंड नहीं करता कि कौन ज़्यादा तेज़ है, बाकी चीज़ें भी डिपेंड करती हैं, लेकिन Quicksilver Flash को देख ही नहीं सकता क्योंकि Flash जस्टिस लीग में लाइट ऑफ स्पीड से भी ज़्यादा फास्ट था, जिस वजह से टाइम ही रिवर्स हो गया था। तो अगर हम इनकी फाइट को डिस्कस करते हैं तो विनर होगा Flash। क्यों? क्योंकि Quicksilver Flash को देख ही नहीं सकता क्योंकि उसकी स्पीड Flash से बहुत ज़्यादा कम है, और अगर देख भी लेगा तो Flash इतना तेज फोर्स पंच उसे मारेगा कि Quicksilver नॉकआउट हो जाएगा। क्यों? क्योंकि उसकी स्पीड बहुत ज़्यादा तेज़ है, जिस वजह से हमें अपनी फाइट का विनर मिल चुका है और वो है Flash, यानी कि इस बैटल को जीता है Flash ने। तो अब हम अपना लास्ट कंपैरिजन करते हैं, Wonder Woman versus Aquaman versus Infinity War Thor versus Black Superman. तो इस बैटल को शुरू करने से पहले मैं आपको बता दूं कि यहाँ पे हम Aquaman अंडर वाटर डिस्कस नहीं करने वाले, क्योंकि अगर हम इस Aquaman को डिस्कस करते हैं तो यहाँ पे फिर बैटल होना चाहिए Aquaman versus Team Red, Team Blue, Team Green और Team Black का, क्योंकि फिर अकेला Aquaman इन सबको हरा देगा, क्योंकि Aquaman अंडर वाटर किसी भी टाइप के क्रिएचर को कंट्रोल कर सकता है एंड उनमें सबसे पावरफुल मॉन्स्टर कैराथन भी आता है, और इसीलिए हम यहाँ पे Aquaman को ऐड नहीं करने वाले। और अगर हम फाइट में डिस्कस करते हैं इन लैंड तो सबसे पहले नॉकआउट भी होगा Aquaman, क्योंकि Aquaman के पास लैंड में लड़ने का उतना अच्छा खासा एक्सपीरियंस नहीं है, और अगर एक्सपीरियंस होता भी तो वंडर वुमन जैसी वॉरियर, Thor जैसे वॉरियर और Superman जैसे ओवर पावर करेक्टर से वो नहीं जीत सकता। एंड then secondly knockout होगी Wonder Woman, because Wonder Woman भले एक वॉरियर है एंड Thor और Superman को एक बहुत अच्छी खासी फाइट दे सकती है, लेकिन अगर वो इतनी पावरफुल होती तो स्टेफन वुल्फ को हरा चुकी होती, उसे Superman की ज़रूरत ही नहीं पड़ती स्टेफन वुल्फ को हराने के लिए। लेकिन Superman आया और उसने स्टेफन वुल्फ का वो हाल किया जो पूरी जस्टिस लीग नहीं कर पाई, एंड ये सब बातें प्रूव करती है कि वो Superman से ज़्यादा पावरफुल नहीं। और जहाँ तक बात Thor की आएगी तो Thor वर्सेस वंडर वुमन वाले वीडियो में मैंने ये बताया है कि Infinity War Thor Wonder Woman के ऊपर भारी है, क्योंकि इन्फिनिटी वॉर Thor के पास उसका स्टॉर्म ब्रेकर है जिसकी एक साइड शार्प है एंड वंडर वुमन के ऊपर शार्प वेपन से हर्ट किया जा सकता है, एंड अगर वो अपने एक्स यानी स्टॉर्म ब्रेकर का यूज करेगा तो वो वंडर वुमन को हरा सकता है। एंड इसके ऊपर और बहुत से रीजंस हैं जो कि मैं अपने उस वीडियो में कवर कर चुका हूँ, तो हो सके तो देख लेना। अब हम अपने फाइनल कंपैरिजन की ओर बढ़ते हैं जो कि होगा इन्फिनिटी वॉर Thor और ब्लैक Superman का। बट वेट, ये कंपैरिजन मैं ऑलरेडी कर चुका हूँ जिसका लिंक आपको ऊपर आई बटन में दिख रहा होगा। तो बेसिकली उस वीडियो में मैंने दो कंपैरिजन को डिस्कस किया था, पहला नॉर्मल Thor और normal Superman, then Infinity War Thor और ब्लैक Superman. तो नॉर्मल वर्जन में तो Superman Thor को ईजिली हरा देता, लेकिन जहाँ तक बात आएगी इन्फिनिटी वॉर Thor और ब्लैक Superman की, तो उसमें ज़्यादा पावरफुल है Superman, क्योंकि Thor और Superman में ज़्यादा पावरफुल तो हमेशा Superman रहेगा। लेकिन जहाँ तक बात आएगी फाइट की, तो उसमें Thor Superman को हरा देगा, क्योंकि Thor के पास फाइट करने का बहुत अच्छा खासा एक्सपीरियंस है ब्लैक Superman से। इसके ऊपर ब्लैक Superman के हीट विजन का भी Thor के ऊपर कोई भी असर नहीं होने वाला, क्योंकि Thor ने अगर न्यूट्रॉन स्टार की एनर्जी को सर्वाइव किया है तो वो ब्लैक Superman की हीट विजन को बहुत ही ईजिली सर्वाइव कर सकता है। इसके ऊपर उसके पास स्टॉर्म ब्रेकर है जो Superman के ऊपर एक मेजर एडवांटेज बनेगा। इसके ऊपर अगर वो सन की तलाश में जाएगा तो Thor अपने क्लाउड्स की मदद से सन को ही गायब कर सकता है। लेकिन हाँ, उसकी स्पीड इतनी ज़्यादा है कि वो Superman मतलब Superman सन के पास बहुत ज़्यादा जल्दी पहुंच जाए। एंड एक और फैक्ट कि अगर इनकी फाइट किसी और प्लेनेट पे होती है तो वहाँ पे भी Thor Superman के ऊपर भारी है, क्योंकि in the absence of sun Superman उतना ज़्यादा पावरफुल नहीं रहता, लेकिन Thor हर प्लेनेट में उतना ही पावरफुल है। एंड Thor का एक और एडवांटेज कि वो बाइफ्रॉस्ट को ओपन कर सकता है। एंड बाइफ्रॉस्ट को ओपन करने का मतलब कि अगर वो एक प्लेनेट पे उसे ज़्यादा देर तक खोले रखे तो वो Superman को बाइफ्रॉस्ट के साथ खत्म कर दे। और यही सब पॉइंट्स Thor को Superman से ज़्यादा आगे करते हैं एक फाइट में, जिस वजह से इस फाइट का विनर एंड इस राउंड का विनर होगा इन्फिनिटी वॉर Thor. तो देखो अब हमारे पास पांच कैरेक्टर्स बचते हैं जो कि अपनी अपनी फाइट जीत के आए हैं, Iron Man, Doctor Strange, Captain Marvel, Thor और Flash. तो अगर आप ध्यान से देखोगे तो इस लिस्ट में तीन कैरेक्टर तो Team Blue के हैं एंड दो कैरेक्टर है Team Red के। तो जहां तक बात आएगी Iron Man की, तो Iron Man को Captain Marvel या फिर तो Thor या फिर तो Doctor Strange हरा देगा, क्योंकि इन्फिनिटी वॉर Thor अपने स्टॉर्म ब्रेकर एंड अपनी बहुत सी एबिलिटी से Iron Man से बहुत ज़्यादा पावरफुल रहेगा। इसके ऊपर Captain Marvel भी इस Iron Man को हरा सकती है, क्योंकि Captain Marvel के पास भी और भी बहुत सी एबिलिटीज़ हैं एंड Doctor Strange भी अपने स्पेल्स का यूज़ करके इसे कंफ्यूज करके इसे हरा सकते हैं, जिस वजह से Iron Man तो इस बैटल से नॉकआउट होगा। लेकिन अब Flash एक ऐसा कैरेक्टर है जो इन तीनों कैरेक्टर्स को स्पीड में बहुत अच्छी टक्कर दे दे। बहुत अच्छी टक्कर देने से मेरा मतलब है बहुत अच्छी तरह कंफ्यूज कर ले, क्योंकि Flash की स्पीड इतनी ज़्यादा है कि वो Thor, Captain Marvel और Doctor Strange को कंफ्यूज कर सकता है। बट अगर ये तीन कैरेक्टर एक टीम में है तो Flash भी I think इनके सामने नहीं टिकने वाला, क्योंकि वो ग्लास कैनन है एंड अगर किसी तरह से वो Flash को एक झलक के लिए भी देख पाए तो Thor का एक पंच काफी है Flash को नॉकआउट करने में। लेकिन अगर Flash अपनी फुल स्पीड से Thor के ऊपर एक पंच टिकाता है तो Thor को भी बहुत ज़्यादा इफेक्ट पड़ेगा। लेकिन I think कि Thor इससे नॉकआउट नहीं होने वाला, क्योंकि Thor अगर न्यूट्रॉन स्टार की एनर्जी से नॉकआउट ढंग से नहीं हुआ तो Flash के पंच से क्या होगा। लेकिन Flash की स्पीड एंड फोर्स की वजह से उसके पंच से वो Thor को बहुत ज़्यादा इंजर्ड कर देगा। लेकिन तब भी Thor अपने स्टॉर्म ब्रेकर से हील हो सकता है एंड इन सब रीजन से I think कि Flash Thor से नहीं जीत सकता या Captain Marvel से या Doctor Strange से। इसके ऊपर अगर एक पर्टिकुलर कैरेक्टर के साथ Flash का बैटल हो रहा होता तब तो माने, उसके सामने Thor और Captain Marvel जैसे पावर हाउसेज है और Doctor Strange जैसे मैजिशियन है जो अपने आप को प्रोटेक्ट कर सकते हैं प्रोटेक्टिव फील्ड से, जिससे Flash उनका बाल भी बांका ना कर पाए। और अगर Thor और Captain Marvel एक टीम में और Flash दूसरी साइड है तो भले ही बहुत देर तक बहुत देर तक Flash Thor और Captain Marvel को कंफ्यूज कर ले, लेकिन टिल एंड Flash थक ही जाएगा and then Thor and Captain Marvel उसे हरा देंगे, क्योंकि भले ही Flash अपनी बहुत सी स्पीड का यूज करके उनके ऊपर पंच टिकाता रहे, लेकिन ये दोनों कैरेक्टर्स ऐसे हैं जो उसके पंच से आई थिंक नॉकआउट नहीं होने वाले। एंड एक पॉइंट ऐसा आएगा जब Flash थक जाएगा एंड उस पॉइंट का फायदा उठाएंगे Thor एंड Captain Marvel और एक पंच टिका के Flash को ढेर कर देंगे। तो इस तरह से हमें अपनी विक्टोरियस टीम मिल चुकी है और वो है Team Blue. आपके अकॉर्डिंग कौन सी टीम इस बैटल को जीत सकती है, आप हमें कमेंट में जरूर से जरूर शेयर करना। तो ये था कंप्लीट वीडियो जहाँ पे हमने team blue, team red, team black और Team Green का कंपैरिजन किया। उम्मीद आपको वीडियो पसंद आया होगा। वीडियो पसंद आया तो इसे लाइक और शेयर जरूर कर देना। चैनल को सब्सक्राइब करके बगल वाले बेल आइकन को जरूर ऑन कर देना। And never forget, it's your SUPERHERO STUDIOS and you all are superheroes 10। So ss10 assembled.
Here we stand, open arms. This is home where we are, ever strong in the world that we made. I still hear you in the breeze, see your shadows in the trees.